नमस्कार दोस्तों, CRESCENT EDUCATION CLASSES में आप सभी का स्वागत है। Very good evening to all of you. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे ukpsc के द्वारा दो इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जारी किए गए उनके बारे में। अभी अभी ये नोटिफिकेशन जारी हुए हैं, आरक्षण में बदलाव किया गया और परीक्षा स्थगित हो गई है। तो चलिए जानते हैं। पहले दोस्तों बात कर लेते हैं वो परीक्षा की जो स्थगित हो चुकी है। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के द्वारा दोस्तों आज की दिनांक में विज्ञप्ति जारी की गई है। महाधिवक्ता कार्यालय के अंतर्गत समीक्षा सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा 2021 एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि विज्ञप्ति संख्या 204 दिनांक 21 दिसंबर 2021 द्वारा महाधिवक्ता कार्यालय उत्तराखंड नैनीताल के अंतर्गत समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा दिनांक 23 जनवरी 2022 को आयोजित किए जाने की सूचना प्रकाशित की गई थी, लेकिन अपरिहार्य कारणों, कारणों से दिनांक 23 जनवरी 2022 को आयोजित होने वाली महाधिवक्ता कार्यालय नैनीताल के अंतर्गत समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 2021 आज स्थगित की जाती है। परीक्षा की नवीन तिथि की सूचना शीघ्र ही आयोग की वेबसाइट ukpsc.gov.in एवं दैनिक समाचार पत्रों में पृथक से प्रकाशित की जाएगी। तो भाई 23 जनवरी को आर ओ ए आर ओ का एग्ज़ाम होने वाला था, इसको अभी पोस्टपोन कर दिया गया है। ठीक है, कारण नहीं बताए गए हैं, अपरिहार्य कारणों से इसको पोस्टपोन कर दिया गया। तो आप में से कई लोग आर ओ ए आर ओ परीक्षा की तैयारी कर रहे थे, तो आपको एक तरह से समय भी मिल चुका है, लेकिन ये परीक्षा अभी कुछ समय के लिए पोस्टपोन हो चुकी है। जल्द ही ukpsc की वेबसाइट पर आपको इसके बारे में पता चल जाएगा नवीन डेट के बारे में। अब बात करते हैं दोस्तों जो दूसरा विज्ञापन या विज्ञप्ति जो इनके द्वारा जारी की गई है। दूसरी विज्ञप्ति दोस्तों जो जारी की गई है ukpsc के द्वारा वो है संबंधित lowerpcs परीक्षा से। देख लीजिए, सम्मिलित राज्य सिविल अवर अधीनस्थ सेवा परीक्षा 2021 एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि उत्तराखंड सम्मिलित राज्य सिविल अवर अधीनस्थ सेवा परीक्षा 2021 के अंतर्गत कुल 190 रिक्त पदों तथा नायब तहसीलदार, उप कारापाल, पूर्ति निरीक्षक, विपणन निरीक्षक, ठीक है, खंडसारी निरीक्षक के पदों पर सीधी भर्ती के चयन हेतु दिनांक 9 अगस्त को विज्ञापन प्रकाशित किया गया था। शासन के पत्र संख्या 27 दिसंबर 2021 द्वारा नायब तहसीलदार, उप कारापाल, पूर्ति निरीक्षक, विपणन निरीक्षक, श्रम परिवर्तन अधिकारी के पदों की संख्या में आरक्षण श्रेणीवार, उप श्रेणीवार संशोधन किया जाता है, जिसके क्रम में उपरोक्त संशोधन का विवरण निम्नवत है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, इन्होंने संशोधन थोड़ा सा कर दिया है। मैं आपको बता दूं, थोड़ा सा मैं डिटेल में आपको बताऊं तो सामान्य पहले इनके जो कुल रिक्त पद थे तो वो इनके दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि राजस्व विभाग में जो नायब तहसीलदार का पद है, नायब तहसीलदार में दोस्तों इनके जो कुल रिक्त पद थे अब वो पहले यहाँ पर 35 थे, ठीक है, 35 से अब ये हो गए हैं 36, ठीक है। अब सामान्य कैटेगरी को 22 पद थे, 22 से इन्होंने 20 कर दिए, ठीक है। अनुसूचित जाति पे 6 थे, ठीक है। अनुसूचित जनजाति का एक भी पद नहीं था, पहले 0 थे, अब यहाँ पर एक पद कर दिया है, ठीक है।
अब एक पद यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। इसके अलावा ओबीसी के पहले चार पद थे, अब पाँच कर दिए हैं, और जो ईडब्ल्यूएस थे उनके चार पद से तीन पद कर दिए हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि जो जनरल है, जनरल के 22 से दो पद कम हो गए और ईडब्ल्यूएस का एक पद कम हो गया, ठीक है। ओबीसी का भी एक पद बढ़ गया, ठीक है, उनका पद बढ़ गया, और एसटी वालों के लिए भी एक पद यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। इसी तरह से अगर मैं उपकारापाल की बात करूँ तो देखिए उपकारापाल में पहले 27 पद थे, ठीक है। अब यहाँ पर जो पहले 15 पद थे, मतलब 15 पद अब कर दिए, पहले 14 पद थे, ठीक है, 14 पद थे इस किसके अंतर्गत, सामान्य के अंतर्गत, ठीक है। तो सामान्य में आ, इसको 15 कर दिया, मतलब एक पद बढ़ा दिया, ठीक है। और यहाँ पर इन्होंने क्या किया है भाई, जो एससी है, एससी में अब पाँच पद कर दिए, पहले यहाँ पर आठ थे, ठीक है। अब इसके बाद अगर एसटी की बात करें तो एसटी में यहाँ पर ज़ीरो पद था, ठीक है, यहाँ पर पहले ज़ीरो पद था, अब एक पद ले आई है, ठीक है। और यहाँ पर दो पद थे, यानी कि ओबीसी में इसको अब इन्होंने बढ़ा के तीन पद कर दिया है, ठीक है। और जो ईडब्ल्यूएस है, ईडब्ल्यूएस में कोई चेंज नहीं है, इसमें तीन ही पद है, ठीक है। मैं आपको प्रॉपर डिटेल बता रहा हूँ, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं डिटेल्स, ठीक है। ये कहीं ना कहीं मेरिट पे बहुत ज़्यादा फर्क डालती हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए पूर्ति निरीक्षक है, पूर्ति निरीक्षक में कुल पदों की संख्या 28 थी, वो भी अभी 28 है। तो यहाँ पर देखिए जनरल के केवल तीन पद थे, तीन, अब तीन से दस कर दिए हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए जो ये जो छह पद हैं, ये जो छह पद हैं ये पहले बारह पद थे एससी के, ठीक है। तो एससी के बारह पदों से इनको क्या कर दिया, छह कर दिया, ठीक है, बारह से छह कर दिए, ठीक है। एसटी के तीन पद थे पहले, अब यहाँ पर शून्य हो चुका है, ठीक है। मैं आपको बात कर रहा हूँ ये पूर्ति निरीक्षक की, ठीक है। और इसके अलावा ये नौ पद ही थे पहले भी, ठीक है। और ईडब्ल्यूएस में इन्होंने मतलब कि ओबीसी के लिए नौ पद थे, और अगर ईडब्ल्यूएस की बात की जाएगी तो उसके तीन पद यहाँ पर कर दिए, पहले एक पद था, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं विपणन निरीक्षक की। तो विपणन निरीक्षक के पहले भी पचास पद ही थे, ठीक है। और जनरल में पहले दोस्तों छब्बीस पद थे, अब छब्बीस से बत्ता कितने कर दिए, बत्तीस कर दिए, ठीक है। यहाँ पर पहले दस पद थे, यानी कि एससी के दस पद थे, एससी के दस पद से सात हो गए, यानी कि कम हो गए, ठीक है। इनके एसटी के दो ही पद थे पहले भी, अभी भी दो पद हैं। और यहाँ पर दोस्तों आठ पद हो चुके हैं अब, आठ, यानी ओबीसी के जो पद थे वो चार से आठ कर दिए, ठीक है। और ईडब्ल्यूएस का एक पद कम हो गया, तो मतलब एक पद बढ़ गया, पहले चार थे, चार से अब कितने हो गए, पाँच हो गए, ठीक है।
इसके बाद जो श्रम विभाग है, श्रम विभाग के अंतर्गत श्रम परिवर्तन अधिकारी है, यहाँ पर भी चेंज हुआ है थोड़ा सा। यहाँ पर देख लीजिए जो कुल पदों की संख्या नौ थी, अभी भी नौ है, और यहाँ पर जनरल के लिए एक ही पद था पहले, अब एक से लेकिन यहाँ पर कितने कर दिए, छः कर दिए, ठीक है। यहाँ पर अब छः पद कर दिए, यानी कि कितने बढ़ा दिए भाई, पाँच पद बढ़ा दिए, ठीक है। इसके अलावा जो एससी थे, एससी के तीन पद थे, तीन से एक कर दिया पद, ठीक है, मतलब कि दो पद घटा दिए, ठीक है। यहाँ पर एक ही पद था एसटी का, ठीक है, और ओबीसी के दोस्तों यहाँ पर दो पद थे, ठीक है, दो पद थे, लेकिन दो से अब जीरो हो गए पद, ठीक है। श्रम विभाग की मैं बात कर रहा हूँ, श्रम प्रवर्तन अधिकारी की, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर ईडब्ल्यूएस का भी एक पद दोस्तों कम हो गया, पहले इसके दो पद थे, दो से एक कर दिया गया, ठीक है। तो ये दोस्तों इन्होंने चेंज किया है। विज्ञापित पदों की में की संख्या में उपरोक्तानुसार संशोधन होने के दृष्टिगत प्रसंगत विज्ञापन के सापेक्ष ऑनलाइन आवेदन करने में पुनः लिंक नहीं खोला जाएगा। ध्यान रखना है कि अभी कई बच्चे पूछेंगे कि भाई सर क्या पता हम दोबारा आवेदन कर पाएंगे, नहीं, क्योंकि परीक्षा हो चुकी है। अभ्यर्थियों द्वारा पूर्व में किया गया आवेदन ही मान्य होगा, ठीक है। तो उक्त के अतिरिक्त विज्ञापन संख्या दिनांक 9 अगस्त 2021 की से शर्तें यथावत रहेंगी, ठीक है। जो भी विवरण आपने दिया है वो यथावत रहेगा। इसी तरह से दोस्तों जैसे पीसीएस में भी कई लोगों के द्वारा पूछा जा रहा है कि सर हम पीसीएस में जैसे लिंक दोबारा खुल रहा है तो क्या हम दोबारा आवेदन करेंगे, तो आपको दोबारा आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है दोस्तों। जो कि वहाँ पर जब वो 94 जब एक्स्ट्रा पद जो ऐड किए गए थे, तो अगर आपके पास वो क्वालिफिकेशन ऑलरेडी आपने ऐड कर रखी है उन पद के सापेक्ष में, तो आपको दोबारा आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, अगर नए जो पद उसमें ऐड हुए होते उनकी कोई स्पेशल क्वालिफिकेशन होती और आपने वो ऐड नहीं की होती तो आपको संशोधन करने की आवश्यकता पड़ती। लेकिन अगर वहाँ पर जो आपके पद हैं और आपने ऑलरेडी उस, उस क्वालिफिकेशन को वहाँ पर फॉर्म में अप्लाई करते हुए डाल रखा है उस क्वालिफिकेशन को, तो आपको दोबारा दोबारा उस फॉर्म को भरने की आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care and good bye.